आज के बदलते परिवेस में लोग बेटे और बेटी के बीच इस हद तक फर्क कर रहे हैं कि बेटी पैदा होने के बाद एक पती ने अपनी पत्नी को तलाग दे दिया मामला सदर कोतवाली छेतर के अंतरगत मुहला रावत याना का है जहांकि निवासी कदीख खान की पुत्री निखक परवीन ने स्पी कप्टेन एमें बेक को एक प्रातना पत्र दे कर अगत कराया कि उसके पिता कादीर खान ने डेड़ वर्स पुर्वसकी साधी मद्रपरदे सुस्राल जनुन वारा उसे अतरित दहेच के लिए पतारिस किया जाता रहा दहेच पतारना के चलते हुए अपने माई के आकर रहने लगी और उसके यहां पुत्री का जनम हुआ पुत्री के जनम होने के बाद उसके पती शेक सरीफ ने उसे कानुनी रूप से नोटिस पती द्वारा उसके पतारिस के लिए अपने माई के लिए लगी और उसके बेटी का जनम हुआ है इसलिए वा तलाक दे रहा है और कानुनी रोप से नोटिस भेजकर तीन तलाक दे दिया हाला कि इस मामने में पती द्वारा अपने वकेल फरहान एडवोकेट से करने नोटिस भेजा गया और इसी नोटिस के माध्यम से पत्नी को तलाक देने की बात कही गई जिसके बाद से वा अपने मासूम बेटी को लेकर अधिकारों के चक्कर लगा रही है यह बोला है मुझे लड़की लड़की हुई तो हम तो मैं तलाक देंगे और में लटका जही है तो लड़का नहीं आप त मैं तंब तो मैं तो opens ले आख देंगे अंगी तो महां हों तो देंगा तो मर्की में ठीएक्टी खूआ जाएं तो नहें धीज़एं तो भागार या रखेंगे उन्योटे के आविदा तीन तलाग का तीन तलाग देंगे हम तुमें, हमें तो दूसरी साधी करनी है, हमें नित रखना तुमें